दोस्तों, अगर आप लोग लोन लिए हो कोई भी NBFC से, कोई भी NBFC से, तो आप लोगों को पैसा वापस करने की ज़रूरत नहीं है। टाइटल और थंबनेल में आप लोगों को कुछ इस तरीके का जो है थंबनेल देखने को मिलेगा और टाइटल में भी कुछ इस तरीके का टाइटल देखने को मिला। तो आप लोगों के मन में ये सवाल है कि लोन लिए हो तो पेमेंट क्यों ना करो। बहुत सारे लोग ये comment भी करेंगे कि आप जो है ये सलाह क्यों दे रहे हो कि लोन लेने के बाद पैसा वापस मत करो, ऐसा बोल रहे हो। तो दोस्तों, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि पूरा वीडियो एंड तक देखिए, तभी आप लोगों को पता चलेगा, नहीं तो आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन पता नहीं चलेगा। दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब बटन को प्रेस नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले सभी अपडेट्स आप लोगों को नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों, अगर मानो कि आपने कोई भी NBFC से लोन लिए हो और चुका नहीं पा रहे हो, तो वहां पे क्या गलती आप लोग करते हो जिसकी वजह से मैं ये बोल रहा हूं कि आप लोग लोन का REPAYMENT मत करो। वो गलती यह है कि अगर मानो आपने कोई भी NBFC से दस हज़ार या फिर बीस हज़ार का लोन लिए हो, अब चुका नहीं पा रहे हो, आप लोगों को हैरेसमेंट कर रहे हैं। आप लोग क्या करते हो, वो लोन चुकाने के लिए कोई दूसरा लोन ले ले रहे हो। अब वो दूसरा लोन क्या है, वो भी एक बर्डन आपके ऊपर हो गया। वो दूसरा लोन लेके आप वो पहले वाला चुका दे रहे हो, चलो उसका छुटकारा मिल गया, लेकिन दूसरा वाला तो ओपन हो गया ना। तो इससे ऐसे करते करते तीसरा लोन एप्लीकेशन आप उधार लोगे, वहां से लोन लोगे और उसको चुकाओगे। तो इससे करते करते क्या होगा कि आपका जो भी लोन का अमाउंट का जो भी अमाउंट था वो बंद हो रहा है एक तरफ से, लेकिन आपका अकाउंट जो है एक एक करके खुलता जा रहा है लोन का, ठीक है, वो बंद नहीं हो रहा है, वो अलग तरीके से वो बढ़ता जा रहा है। सबसे मेन चीज़, जो दस हज़ार था वो एट the end आपको लाखों रुपए का जो है वहाँ पे पेंडिंग में चला जाएगा। आप लोगों को जो है दस हज़ार देने में दिक्कत हो रहा है। आप लोग सोचो कि एक लाख का अगर लोन का बर्डन चला गया तो वहाँ पे कैसे आप उसको वापस करोगे। तो इसलिए मैं आप सबको एक ही बात बोल रहा हूँ कि आप लोगों के पास पैसा नहीं है तो मत करो पेमेंट, लेकिन भाई ये गलती मत करो कि एक लोन चुकाने के लिए दूसरा लोन ले लो। इसलिए सभी से रिक्वेस्ट यही करता हूँ कि वीडियो ध्यान से देखिए, पूरा देखिए दोस्तों। इन्फॉर्मेशन मैं हर रोज़ नया नया इन्फॉर्मेशन ही आप लोगों को शेयर करता हूँ, ऐसा नहीं कि कोई भी कुछ भी बोल देता हूँ। तो इसलिए आप सभी से मैं बोलता हूँ कि आप लोग अगर लोन लिए हो, REPAYMENT कर नहीं पा रहे हो, आप लोगों को टाइम की ज़रूरत है, तो आप लोग टाइम लो। ऐसा नहीं कि आप लोग REPAYMENT करने के लिए दूसरा अकाउंट से लोन लिए, आप दूसरा लोन एप्लीकेशन को क्लोज करने के लिए तीसरा वाला ले लिए, ऐसा मत करिए। ऐसा करने से आप लोगों का जो भी लोन का अमाउंट है वो बढ़ता जाएगा, ठीक है। अभी जो लोन एप्लीकेशन आपको जिस तरीके से परेशान कर रहे हैं, क्या पता कि दो तीसरा वाला लोन एप्लीकेशन है वो इससे ज़्यादा परेशान ना करे। तो आप लोग मानो कि ये छोटा मोटा एप्लीकेशन है, ये यहाँ पे आप लोग लोन कर वापस नहीं कर पा रहे हो, पहला वाला एप्लीकेशन आपको छोटा तरीके से आप लोग हैरेसमेंट कर रहे हैं, उसको बंद कर दिया, लेकिन आप तीसरा वाला लोन एप्लीकेशन अगर आप लोगों ने ले लिया वहां से, उस एप्लीकेशन आप लोगों को किस तरीके से कितना हद तक जो है वो लोग आप लोगों को परेशान कर सकता है वो आपको मालूम ही नहीं है। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग लोन लिए हो, टाइम लीजिए, टाइम लेके चुकाइए। ऐसा नहीं है कि आप लोग अभी चुका दो, अभी आप लोग कुछ भी करो, कुछ भी बेच दो, या फिर आप लोग ऐसा करके लोन को चुका दो। मैंने आप लोगों को एक वीडियो में बताया कि मेरा खुद का एक साल का एक्सपीरियंस है लोन ना चुकाने का, ठीक है। कोई कुछ नहीं करता, कोई भी एप्लीकेशन हो, मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन आप लोग समझ सकते हो, कोई भी एप्लीकेशन बड़ा बड़ा NBFC, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एक साल से मैंने पेमेंट नहीं किया था, अभी पेमेंट कर दिया है। तो आप लोग भी अगर टाइम चाहिए, मानो कि रिसेंटली आपने एक महीना दो महीना हुआ है, आपको इतना ज़्यादा हैरेसमेंट कर रहे हैं, हर वीडियो में मैंने बताया था कि आप लोगों को किस तरीके से इससे डील करना है। तो आप लोग डरते क्यों हो? मैं यहाँ पे हूँ ना, आप लोगों को बिल्कुल भी डरना नहीं है। और ये गलत चीज़ आप लोगों को कभी भी नहीं करना है कि एक लोन एप्लीकेशन क्लोज करने के लिए दूसरा लोन एप्लीकेशन से लोन लेके उसको चुकाओ। ये गलती कभी भी मत करिए। उससे अच्छा है कि दस हज़ार का लोन का जो भी अमाउंट है उसको पेमेंट ना करो, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होगा। आप लोगों को सिर्फ कुछ दिन हैरेसमेंट करेगा, पीछे पड़ेगा, कॉल्स आएगा, legal notice भेजेगा, आपका सिबिल डाउन करेगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। सिबिल डाउन करेगा तो इन फ्यूचर आपको लोन नहीं मिलेगा। आप लोगों को क्या लग रहा है कि एक छोटा सा लोन है, एक पर्सनल लोन लिए हो आपने वहाँ पे, अनसिक्योर्ड लोन, आपका ज़िंदगी बर्बाद इससे नहीं होने वाला है। आप लोग इतना डरते क्यों हो? सिबिल डाउन होगा, सिबिल डाउन से क्या होता है, आपका सिबिल अगर डाउन हो जाएगा तो इन फ्यूचर अगर आप लोन लेने जाओगे तो दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। बस इससे ज़्यादा क्या होगा, आप लोगों को जेल होगा, कुछ नहीं करता ये लोग। जेल क्यों करेगा आप लोग ये सोचो। मेरा चैनल डिलीट हुआ है, आप लोग समझो कि चैनल डिलीट हुआ है, उससे पहले मेल आया था, उससे पहले वहाँ पे कंपनीज ने मेल किया था कि तुमने जो है मेरे खिलाफ जो है वीडियो बनाया, डिलीट करो। साफ तौर पे जो है सभी यूट्यूबर के पास जा रहा है। तो यहाँ पे आप लोग समझो कि आप लोगों के पास मेल जा रहा है, legal notice भेज रहा है, लेकिन कुछ किया। ये लोग क्या करते हैं, इंडिविजुअल लोगों को टारगेट करते हैं। आप लोग इंडिविजुअल नहीं हो, वहां पे लाखों लोगों ने लोन लेके रखे हैं, तो लाखों लोगों के ऊपर केस कैसे कर सकता है, आप लोग ये समझो पहले। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को सपोर्ट कर रहा हूँ, इसलिए क्या कर रहे हैं कि वो लोग बोल रहे हैं भाई ये जो बंदा है ये सभी सभी ट्रिक्स एंड टिप्स जो है वो सब आप लोगों के साथ शेयर कर दे रहा हूँ। इससे क्या है, उन लोगों का भंडा फोड़ जा रहा है, और क्या है उन लोग जो भी टेक्निक्स अपना रहे हैं सब फेल्ड हो जा रहे हैं, <laughs> तो मेल भेज रहे हैं इसकी वजह से। तो कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे फिर से नया चैनल बनाया हूँ, इसीलिए सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि नया चैनल पर भी आप लोग पहले जैसा सपोर्ट दिखाइए, प्यार दिखाइए। मैं आप लोगों के साथ हूँ, आप लोगों के साथ रहूँगा हमेशा। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूलें। तब तक के लिए चलते रहो, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।